दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग ऑप्शंस निफ्टी Nifty Options कैसे ट्रेड किया जाता है और इसमें कैसे आपको मुनाफा मिलता है, मतलब आप यहाँ पे सोच नहीं सकते कि कितना बड़ा पैसा आप कमा सकते हो। विद इन कुछ मिनट, टू टू थ्री मिनट्स में आप लाखपति भी बन सकते हो एंड यहाँ पे लॉसेस भी बहुत ज़्यादा होता है। तो ज़रूर आप रिस्क लेके अगर खेलना चाहते हैं, आपके पास अगर सफिशिएंट नॉलेज है तभी आपको ऑप्शंस ट्रेडिंग करना चाहिए। तो देखिए, आज हम लोग ऑप्शंस ट्रेडिंग Nifty Options के बारे में बात करेंगे। तो Nifty Options होता क्या है, इसको कैसे बाय किया जाता है, कौन सा कौन सा चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो देखिए, यहाँ पे फॉर एग्जांपल पर्पस अभी जो लेटेस्ट अभी जो Nifty Options का कॉल है ट्वेंटी सेकेंड सितंबर का, ये इसका एक्सपायरी है। और सपोज़ मान लीजिए मैंने इसका जो पुट ऑप्शंस रखा है सेवेंटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, तो इसमें देखिए आज दिन भर में कैसे आज प्राइस का मूवमेंट रहा, आप देख के पता चल जाएंगे आपको कि कैसे यहाँ पे मुनाफा होता है। सेवेंटी सिक्स रुपीज़ से टू हंड्रेड नाइनटीन, यहाँ पे आप सोच नहीं सकते कितना बड़ा यहाँ पे गेम होता है। लॉट साइज़ है फिफ्टी, तो आपको मिनिमम लॉट साइज़ फिफ्टी के लिए आपको ऑप्शंस ट्रेडिंग लेना है। और सेवेंटी सिक्स से लेके इसका जो प्राइस मूवमेंट है दोस्तों टू हंड्रेड नाइनटीन, मतलब अगर आप वन हंड्रेड या फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी कहीं भी अगर रेंज में ख़रीद लिए होते और आपको दस रुपया करके भी अगर आपको पर लॉट में अगर प्रॉफिट होता तो सोचिए, क्योंकि ये जो ऑप्शन ट्रेडिंग है आप इसमें इमार्जिन का फैसिलिटीज़ यूज़ करेंगे तो इमार्जिन फैसिलिटीज़ काफ़ी आपको ज़्यादा जो मनी है वो आपको इस टाइप से सिक्योरिटीज़ प्रोवाइड करता है। फॉर एग्जांपल आप फाइव थाउजेंड दे के पाँच लाख का भी शेयर आप खरीद सकते हो, डिपेंड्स ऑन इसका जो स्क्रिप्ट है उसके ऊपर एंड उसका जो एक्सपायरी डेट कितना नज़दीक है, कितना लंबाई है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ऑप्शंस ट्रेडिंग में पलकते ही बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है और आपको बहुत ज़्यादा लॉस भी हो सकता है। तो इसमें ऑप्शन ट्रेडिंग का आप लोग कैसे करना है, तो यहाँ पे देखिए जब भी बाय करेंगे, यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है बाय एंड सेल का, नीचे आप देख लीजिए, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बाय है और एक सेल है। तो चलिए मैं बाय में क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए आपको ये ऑप्शंस ट्रेडिंग करना है, ठीक है, इसको खरीदना है ऑप्शंस ट्रेडिंग को। तो आपको क्या करना है, पहले तो इसको सिलेक्ट करना है। इसको कैसे सिलेक्ट करना है वो भी मैं बता दूंगा, बट फिलहाल ये स्क्रीन देख लीजिए। आपको बाय पर क्लिक करना है, आपको एक्सचेंज कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे प्रोडक्ट टाइप लेकिन मार्जिन आपको रखना है और ऑर्डर टाइप टाइप आपको लिमिट रखना है हमेशा।
आप लिमिट भी रख सकते हो, बट आप मार्केट ऑर्डर भी रख सकते हो, क्योंकि मार्केट ऑर्डर रखने से क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा प्राइस वोलाटिलिटी होता है। तो फॉर एग्जांपल आपने कोई इसका जो वैल्यू है मान लीजिए वन हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ है, नाइन्टी टू रुपीज़ है, तो आप चाहते हैं कि वन नाइन्टी टू रुपीज़ में आप ख़रीदा जाए, बट आप ऑर्डर प्लेस करते करते ये प्राइस वन नाइन्टी फाइव भी हो सकता है। तो इसलिए ट्राई कीजिएगा कि लिमिट ऑर्डर पुट करने के लिए, क्योंकि आप जब लिमिट प्राइस दे देंगे वन नाइन्टी टू तो वही प्राइस में एग्जीक्यूट होगा। अगर वो ऊपर भी चला जाता है तो उसमें एग्जीक्यूट नहीं होगा। वन नाइन्टी जब फिर से आएगा तभी जाके एग्जीक्यूट होगा। इसलिए लिमिट ऑर्डर आप, आप लोगों को सिलेक्ट करना है। क्वांटिटी, इसका क्वांटिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वांटिटी मतलब इसका लॉट साइज, एक एक लॉट में फिफ्टी आता है, यहाँ पे लिखा रहेगा। तो अगर आपको दो लॉट लेना है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, हंड्रेड कर देना है। थ्री लॉट लेना है तो वन फिफ्टी करना है। फोर लॉट लेना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कैलकुलेट कर लेना है कि फिफ्टी फोर लॉट कितना होता है, टू हंड्रेड। ठीक है, तो आपको यहाँ पे टू हंड्रेड डाल देना है, क्वांटिटी यहाँ पे टू हंड्रेड डाल देना है। ठीक है, प्राइस अभी देखिए लिमिट का प्राइस आपने यहाँ पे सेट कर लिया है वन नाइन्टी, तो आपको आप चाहते हैं कि वन नाइन्टी पर ये जब प्राइस आता है तभी जाके आप इसको बाई करें। अभी यहाँ पे नाम, नाम कौन सा Nifty Options, ये हम ये तो आपने सिलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ पे एक्सपायरी डेट वही वही रहेगा, यहाँ पे आपको चेंजेस नहीं कर सकते हो। स्ट्राइक प्राइस भी आपने सिलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे आपको पुट सिलेक्ट किया है। पुट मतलब जब भी मार्केट डाउन होगा, मतलब निफ्टी जब भी डाउन होगा तभी आपका ये प्राइस जो है वो इंक्रीज होगा। ठीक है, तो मान लीजिए आज दिन भर निफ्टी बहुत ज़्यादा गिर रहा था, गिर रहा था, गिर रहा था और आपने पुट ऑप्शंस टाइप सिलेक्ट किया, तो मार्केट निफ्टी में जितना प्राइस नीचे जाएगा, मान लीजिए निफ्टी का प्राइस अभी मान लीजिए सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है फॉर एग्जांपल, ये प्राइस अगर गिर के सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड होता है तो आपका ये प्राइस इंक्रीज होगा, आपका प्रॉफिट होगा। फिर सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से मान लीजिए सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड हो गया, जितना कम निफ्टी का प्राइस घटेगा उतना ही आपको प्रॉफिट है, क्योंकि आपने पुट ऑप्शन सिलेक्ट किया है। तो सिमिलरली अगर आप यहाँ पे कॉल ऑप्शन रहते, सीई कॉल ऑप्शन अगर लिया होता तो यहाँ पे निफ्टी अगर इंक्रीज होता प्राइस तभी जाकर आपको प्रॉफिट यहाँ पे मिलता। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। फिर आपको देखिए यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शंस भी है, आप यहाँ पे एडिशनल डिटेल्स में जाके इसका स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। ठीक है, बट स्टॉप लॉस यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि ऑप्शन ट्रेडिंग में होता क्या है, प्राइस ऐसे गिरता है फिर कुछ ही टाइम में प्राइस फिर से वापस बाउंस बैक होता है। तो हो सकता है आपने जब स्टॉप लॉस दिया वहाँ पे तो एग्जीक्यूट हो गया, फिर कुछ ही टाइम बाद ये प्राइस फिर से ऊपर जाए चला गया, तो आपको फिर उसमें रिग्रेट होगा कि आपने मैंने सेल कर दिया, फिर वहाँ पे देखो प्राइस कितना बढ़ गया। बट यहाँ पे एक्चुअली आपने स्टॉप लॉस तो लगाना है, ठीक है, ऐसा नहीं कि आपको स्टॉप लॉस फॉलो नहीं करना है। स्टॉप लॉस लगाइए बट थोड़ा सा डाउन में लगाइए, ऐसा नहीं कि 192 में खरीद लिया, खरीदना चाहते हैं और आपने 180, नहीं 180 तो वो टच कर जाएगा, तो आपको शायद 160 में लगा सकते हो, क्योंकि इतना ज़्यादा नीचे आएगा तो आपका लॉसेस भी थोड़ा सा कम हो जाएगा। और जैसे मैंने आपको बताया ऑप्शंस ट्रेडिंग बहुत ही रिस्की होता है, तो ऑप्शंस ट्रेडिंग को सिलेक्ट कैसे करें, यहाँ पे देखिए एक, एक सर्च बार दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे सर्च बार में आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे सर्च बार में क्लिक करके दिखा देता हूँ। ये जो ऑप्शंस है ये सर्च बार का है। तो यहाँ पे अगर क्लिक करें तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑप्शंस बोल के एक ऑप्शंस है, ठीक है। इक्विटी नहीं, यहाँ पे इक्विटी में आपको क्लिक नहीं करना है, आपको ऑप्शंस पर ही क्लिक करना है। तो यहाँ पे पहले ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया, फिर यहाँ पे जाके आपको निफ्टी टाइप करना है, निफ्टी। तो यहाँ पे देखिए निफ्टी जैसे आप टाइप करेंगे यहाँ पे Nifty index आ गया, तो आपने Nifty index सेलेक्ट किया। फिर यहाँ पे देखिए बाय डिफ़ॉल्ट जो नेक्स्ट एक्सपायरी डेट है वो आ जाएगा, आप चाहो तो इसको चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने 22 सेकेंड का सितंबर का ही सिलेक्ट किया। और यहाँ पे देखिए कॉल ऑप्शन है, पुट ऑप्शन है। मैंने जैसे आपको बताया कि कॉल ऑप्शंस का मतलब होता है आप जब मार्केट में बुलिश है, जब मार्केट आपको लगता है कि ऊपर जाएगा और भी ऊपर जाएगा, तो अब आप कॉल ऑप्शंस लगाएंगे। और पुट कब लगाएंगे, आपको जब लगता है कि मार्केट डाउन होगा, मार्केट नीचे जाएगा, निफ्टी नीचे जाएगा, तभी आप जाके पुट को सिलेक्ट करेंगे। तो आज काफ़ी सारा मार्केट में प्रेशर था, ऊपर से फ्राइडे भी था, तो फ्राइडे मार्केट जनरली क्या होता है, नीचे आता है, क्योंकि सैटरडे संडे दो दिन रहता है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है, ग्लोबल, ग्लोबल सिचुएशन ख़राब हो सकता है, इसलिए most of the time Friday को मार्केट थोड़ा सा नीचे जाता है। और मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट कितना जाएगा पुट में वो आपको देना है स्ट्राइक प्राइस। तो यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस में जब आप क्लिक करेंगे ये यहाँ पे, तो आपको फुल लिस्ट एक दिखाई देगा। तो आपको आपका जो रिकमेंडेशन कॉल आपको मिलता है फ्रॉम hdfc securities और अपस्टॉक्स या फिर मेरे चैनल के ज़रिए, क्योंकि Smart Market Tips में मैं हर रोज़ आपको कमेंट्स सेक्शन में या फिर कम्युनिटी सेक्शन में जाके आपको रिकमेंडेशन देता हूँ कि बाई निफ्टी इतना टारगेट प्राइस कितना टाइम तक होल्ड करना है। तो मेरे चैनल को भी आप फॉलो कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया एक आपको मैं बता दूं कि अपस्टॉक्स में काफ़ी सस्ता है फ्यूचर एंड ऑप्शंस का, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट लगता है। वही hdfc securities में काफ़ी महंगा है फ्यूचर एंड ऑप्शंस, जहाँ पे वन हंड्रेड रुपीज़ लगता है। तो आप अगर हो सके तो अपस्टॉक्स के साथ एक अकाउंट ओपन कर लीजिए, फ्री है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपस्टॉक्स का अकाउंट ओपनिंग का लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए फिर से हम लोग स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट करते हैं। तो देखिए मुझे ऐसा लगता है कि मैंने जो किया कि मुझे 17,400 का मुझे स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करना था, क्योंकि मुझे लग रहा था कि 17,400 तक Nifty index जा सकता है, गिर सकता है, ठीक है, डाउनफॉल हो सकता है 17,400। तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। अभी सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना है और आपको पूरा दिखाएगा उसके पहले कि आपको इस इसके लिए आपको कितना प्राइस होल्ड करना चाहिए, ठीक है, आपको कितना प्राइस लगेगा इसके लिए आपको यहाँ पे पूरा दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे आप टाइप टाइप करेंगे 200 क्वांटिटी या फिर मान लीजिए 100 क्वांटिटी, और फिर आप अगर मार्केट लिमिट ऑर्डर का आप यहाँ पे मान लीजिए 103 दे दिया, आप अगर नो योर मार्जिन पर क्लिक करेंगे तो आपको सारा दिखाई देगा कि कितना आपके पास प्राइस होना चाहिए। यहाँ पे देखिए आपको कोई भी यहाँ पे पैसा नहीं चाहिए होल्डिंग करने के लिए, यहाँ पे टोटल होल्डिंग है ज़ीरो। आपको पूरा के पूरा जो मार्जिन है वो आपको hdfc securities या फिर आपका अपस्टॉक्स प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो ये अगर अमाउंट बढ़ जाता है तो अभी जाके आपका अकाउंट होल्ड का रिक्वायरमेंट आता है। मान लीजिए इसको मैंने वन थाउजेंड कर दिया, ठीक है। अभी देखिए मैं अगर नो योर मार्जिन पर क्लिक करता हूँ तो देख लीजिए क्या दिखाएगा। तो यहाँ पर भी दिखाए, अभी तक मुझे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा। अभी इसको मैं अगर मान लीजिए टेन थाउजेंड कर देता हूँ तो टेन थाउजेंड में यहाँ पे मुझे मार्जिन दिखाएगा, क्योंकि ये ज़्यादा हो गया, बहुत ही ज़्यादा हो गया, तो मुझे इतना अमाउंट होल्ड करना है, ठीक है, समझ में आ गया। तो फिर आपको वो सबमिट कर देना है जैसे मैंने सिलेक्ट किया तभी। याद रखिएगा आपका जब एग्जीक्यूट हो जाएगा ऑर्डर तो आपको ओपन पोजीशन में जाके दिखाई देगा। ओपन पोजीशन में जाके देखेंगे या फिर ऑर्डर सेक्शन में जाके देखेंगे कि आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ है। जब एग्जीक्यूट होता है ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से उसको ट्रैक करना है, उसका प्राइस को ट्रैक करना है। और जैसे ऊपर जाएगा 103 में शायद आपका एग्जीक्यूट हो गया, फिर वो हो सकता है वन ज़ीरो, वन ज़ीरो वन में आ जाए एंड 101 से फिर से बाउंस होके 110 में आ जाए, 120 हो जाए। तो आपको प्राइस मूवमेंट को फॉलो करके उसको सेल कर देना है, ठीक है। ऑर्डर सेक्शन में जाना है, फिर आपको ओपन पोजीशन पर जाना है और वहाँ पे स्क्वायर अप कर देना है, ठीक है। उसको आप मॉडिफाई भी कर सकते हो क्योंकि इसमें प्राइस बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट होता है। ऑप्शंस निफ्टी एक ऐसा गेम है दोस्तों, ऐसा ट्रेडिंग फैसिलिटीज़ है जहाँ पे आप दिन भर में एक लाख भी कमा सकते हैं और ऊपर से एक लाख गवा भी सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही केयरफुली कीजिएगा, खेलिएगा। एंड आपको अगर श्योर शॉट पता है कोई रिकमेंडेशन, मेरे चैनल में अगर रिकमेंडेशन मैं देता हूँ उसके ऊपर आप रिसर्च कीजिएगा ज़रूर। कहीं से भी मिले, कोई भी टेलीग्राम से मिले, कहीं से भी मिले, उसको एक बार जेन्युइन आप एक बार रिसर्च कर लीजिएगा, तभी जाके आप उसको बाय कीजिए, नहीं तो आपको लॉस होगा। बट इसमें बहुत सारा पैसा है दोस्तों, you can make lots of money.
I hope कि आपको थोड़ा सा ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में पता चल गया है, कैसे आपको पुट करना है, कैसे कॉल में लगाना है पैसा, ठीक है, कैसे HDFC securities में आपको प्लेस करना है। कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है, you can write in comment section, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने ट्वेंटी मिनट्स में कैसे ग्यारह थाउजेंड कमाया मेरे क्लाइंट ने, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में पोस्ट करने वाला हूँ। बने रहिए चैनल के साथ, देखते रहिए ऐसी informative videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.